वेलकम प्यारे विद्यार्थियों, आज हम बात कर रहे हैं assessment 14 के बारे में, यानी ये अपनी वर्कबुक का लास्ट असेसमेंट है assessment 14। Fill in the blanks with correct passive verbs. अपने को करेक्ट पैसिव वर्ब्स का यानी यहाँ पे फिल करनी यानी भरनी है। यानी अपन ने इससे पहले भी पैसिव वॉइस के बारे में पढ़ा है, यानी एक्टिव से पैसिव में चेंज किया है, यानी एक्टिव से यानी पैसिव में चेंज किया है, वही अभी यहाँ पे कर रहे हैं। जैसे ये पैसिव वॉइस है तो पैसिव वॉइस में जैसे क्यों पैसिव वॉइस का पता कैसे चलेगा, क्योंकि इनके साथ में बाई लगा हुआ है, तो बाई लगा हुआ है इसका मतलब क्या है, ये पैसिव है। तो अपन इनको भरते हैं सुमैया स्पेस बाई झलक, तो सुमैया के साथ क्या आता है, इज आता है, तो क्या भरा जाएगा इसमें, इज टॉट, यानी यहाँ पे अपने को भरना है is taught, Sumaiya is taught by Jhalak. Next है बनानाज, बनानाज यानी प्लूरल है तो बनानाज के साथ आ जाएगा आर, तो बनानाज आर ये भरना है अपने को, bananas are sold by him, यहाँ पे इज टॉट भरना था, यहाँ पे भरना है are sold, are sold. Next है आई, तो आई के साथ क्या लगता है, एम लगता है, तो यहाँ जाएगा I am नॉन, क्या भरना है अपने को, I am नॉन, यानी जो आगे की स्पेलिंग है ये अपने यहाँ भर देना, नॉन टू रानी। नेक्स्ट है ए सॉन्ग बाय आर्ची, यानी आपको भरना है वॉज संग, क्या भरना है, वॉज संग। नेक्स्ट है two thieves by me and my father, तो आ यहाँ आ जाएगा थीव्स है तो आ जाएगा वर कॉट, क्या भरना अपने को, were caught, two thieves were यानी प्लूरल है, थीव्स है तो आ जाएगा वर कॉट। नेक्स्ट है the door by Raj, the door was closed, क्या आ जाएगा, वॉज क्लोज्ड, यहाँ आपको भरना है वाज क्लोज्ड। ये है यानी पैसिव की करेक्ट वर्ब इसमें फिल कर दी है। बात करते हैं नेक्स्ट सेंटेंस की। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास, write 5 sentences about your school with the help of words given in the box, यानी कुछ अपने को बॉक्स में शब्द दिए गए हैं, इन शब्द की सहायता से अपने को 5 सेंटेंसेस बनाने हैं। जैसे स्कूल है, 10 रूम्स है, library, playground, 2 small gardens, यानी इन वर्ड्स का यूज करते हुए अपने को 5 सेंटेंस बनाने हैं। जैसे माई, माई स्कूल का यूज करते, स्कूल का यूज करते हुए my school is very big, यानी मेरी स्कूल बहुत बड़ा है। इट हैज़ 10 रूम्स या इन माई स्कूल, और मेरे स्कूल में 10 कमरे हैं। देर आर बिग लाइब्रेरी, एक बड़ी सी लाइब्रेरी है इन द स्कूल, यानी हमारे स्कूल में। My school playground is big, और हमारे स्कूल का जो प्ले ग्राउंड है वो बहुत बड़ा है। नेक्स्ट है there are 2 small gardens, और 2 छोटे छोटे क्या है, गार्डन्स हैं। यानी इस तरीके से इन पांचों जो वर्ड्स दिए गए इनका निर्माण करते हुए अपन ने इनका क्या कर लिया, यानी सेंटेंस बना लिए। इसी तरीके से आपको सेंटेंस बनाने हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास, change the active voice into passive voice, यानी एक्टिव वॉइस से यानी पैसिव वॉइस में चेंज करना है। राधा स्पीक्स हिंदी, यानी राधा स्पीक्स हिंदी, तो जब पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं तो सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बन जाता है, ऑब्जेक्ट का सब्जेक्ट बन जाता है। तो हिंदी यानी हिंदी अपना ऑब्जेक्ट था, इसको सब्जेक्ट बनाया। Hindi is speaked, is speaked क्यों किया, यहाँ पे स्पीक्स है तो स्पीक्स इज एम आर में चेंज हो जाता है, तो Hindi is speaked by Radha. Next है राधा किल्ड रावण, ये सॉरी राम किल्ड रावण, तो Ravan was, Ravan was killed by Ram. अब यहाँ पे वॉज क्यों आया, क्योंकि यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म थी, तो वर्ब की सेकंड फॉर्म किसमें चेंज होती है, वॉज वर में। नेक्स्ट है आई बोट टू काउज, अब बोट है तो यानी क्या आ जाएगा, टू काउज, टू काउज के साथ किसका यूज हो जाएगा, were. Two cows were bought by me, यानी टू काउज यानी प्लूरल था तो प्लूरल के साथ वर आ गया, वर के साथ बोट बाय मी। नेक्स्ट है श्रद्धा रीड्स नॉवल, श्रद्धा नॉवल पढ़ती है तो रीड्स है तो रीड्स किस में चेंज हो जाएगा, इज एम आर में। यानी ये पूरे रोल के हैं। अभी अपन इनके वर्क्स बुक के बाद में यानी पूरी ग्रामर करेंगे तब अपन को पूरा यानी समझाएंगे इसमें यानी किस तरीके से चेंज होते हैं ये। तो राधा रीड्स नोवेल तो हो जाएगा novels are read, novels are read Shraddha. क्या बनाना है अपने को, सॉरी बाई और लगाना है यहाँ पे, यानी रीड के बाद में बाई। नेक्स्ट है my parents teach me, my parents teach me तो हो जाएगा आई एम टॉट, क्या हो जाएगा, I am taught by my parents. इस तरीके से आपको एक्टिव में पैसिव में, एक्टिव से पैसिव में इनको चेंज करना है। अगर आप चैनल पर नए थे तो आपको प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। इसके बाद में भी हम जैसे ही अपना यानी वर्कबुक ये कंप्लीट हो जाती है यानी एंड लाइन असेसमेंट के बाद में, तो उसके बाद में अपन ग्रामर के टॉपिक्स करेंगे, यानी जो आपके, जो आपकी मतलब एट्थ क्लास के अंदर जो टॉपिक्स लगते हैं ग्रामर के, वो सारे अपन इस youtube channel के ऊपर के माध्यम से पढ़ेंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने साथियों के साथ में भी शेयर करना ना भूलें। Thank you.